Very good evening student. बेटा कैसे हैं सभी बच्चे? आशा करता हूं सभी कुशल मंगल होंगे। आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले CHANDRAYAAN - 3, आज हमारा भारत का CHANDRAYAAN - 3 लॉन्च होने जा रहा है और देखते हैं क्या हमें इसमें सफलता प्राप्त होती है। इसरो के द्वारा ये अब फिर से एक बार ट्राई किया गया है। 2019 में Chandrayaan - 2 लॉन्च किया गया था, लेकिन उससे भी पहले 2008 में एक बार Chandrayaan फर्स्ट लॉन्च किया गया था। 2019 में जो लिया, जो लॉन्च किया गया था उसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी। क्या इस बार उन जो भी गड़बड़ी थी उनको सुधार लिया गया है? देखते हैं ये सारी चीजें बेटा। तो देखें, आज CHANDRAYAAN - 3 लॉन्च किया जाएगा और कौन सा रॉकेट इनको लेके जाएगा, है ना, कौन सा लैंडर है और कौन सा रोवर है, ये सारी चीजें आज हम देखेंगे इसमें। और काफी अच्छी फैंटेस्टिक क्लासेस में बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे। ओके, तो देखते हैं बेटा इस क्लास को। भारत का ऐतिहासिक CHANDRAYAAN - 3 लॉन्च होने जा रहा है 14 जुलाई 2023, यानी आज शुक्रवार को आज ये लॉन्च होने जा रहा है, है ना। तो आप सब लोगों को जब तक ये वीडियो मिलेगी तब तक आपको मालूम चलेगा कि ये लॉन्च हो चुका है ना। तो इस तरह से ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया ना। The Indian Space Research Organisation किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? ये इसरो के द्वारा। CHANDRAYAAN - 3 के लैंडर और रोवर को वही नाम दिया गया है जो Chandrayaan सेकंड में था। देखो बेटा, जो Chandrayaan सेकंड जो 2019 में लॉन्च किया गया था उसमें जो लैंडर और रोवर का नाम था वही अब की बार भी है। तो उसमें लैंडर का नाम था विक्रम, उसमें लैंडर का नाम क्या था? विक्रम, और उसमें रोवर का नाम क्या था? प्रज्ञान। तो अब की बार भी लैंडर विक्रम है और रोवर का नाम प्रज्ञान है। तो इसरो ने काफी इसमें बदलाव किए हैं। अगर इस बार कोई खराबी आती है तो यह काम कर पाएगा, तो भी यह काम कर पाएगा, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा इंजन लगे हैं, है ना, एक्स्ट्रा इसमें फ्यूल है और एक्स्ट्रा इसमें काफी सारी चीजें एक्स्ट्रा इसमें लगाई गई हैं। जो उसकी पिछली बार जो लैंडिंग के वक्त जो उसकी जो बोल सकते हैं उसके लेग्स थे वो बड़े कमजोर रह गए थे। अब की बार जो उसके लैंड जो लैंडर के जो लेग्स बनाए हैं वो काफी मजबूत बनाए गए हैं, ठीक है ना। देखिए, यह Chandrayaan - 2 से करीब 100 किलोमीटर दूर एक लैंडर तैनात करेगा जो चांद के टेम्परेचर, भूकंप यानी उसका जो अर्थक्वेक है, उसका तापमान है, उसका सोलर विंड है, उसकी जानकारी ये जमा करेगा, है ना। आप लोगों को ये बताएगा कि उसका कितना तापमान है, क्या उस पर भूकंप आते हैं, उसका सोलर विंड क्या है, विंड्स कैसी हैं, है ना। इसके 3 पार्ट्स हैं, प्रोपल्शन, प्रोपल्शन, लैंडर और रोवर, इसके 3 पार्ट्स हैं। भारत का तीसरा मून मिशन CHANDRAYAAN - 3 श्री हरिकोटा से लॉन्च होगा, ये श्री हरिकोटा से लॉन्च होगा, ठीक है ना। बाहुबली रॉकेट इसको लॉन्च करेगा, है ना। Baahubali rocket launch vehicle mark 3, launch vehicle mark 3 CHANDRAYAAN - 3 को लेके जाएगा। ओके, विक्रम लैंडर चांद की जमीन पर 23 या 24 अगस्त को पहुंच सकता है। देखो, अब की बार जो ये Chandrayaan थर्ड है, ये Chandrayaan - 2 से 6 दिन पहले वहां पर पहुंच जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, Chandrayaan टू से पहले पहुंचेगा Chandrayaan - 3। देखिए इसमें Chandrayaan टू कितने दिन में पहुंचा था? 48 दिन में। Chandrayaan - 3 कब पहुंचेगा? 42 दिन में। Chandrayaan टू में लैंडर, रोवर और ऑर्बिट थे, जबकि Chandrayaan - 3 में ऑर्बिटर के बजाय यहां पर स्वदेशी प्रोपल्शन मॉडल है। ओके, ये भी देखने लायक है। Chandrayaan - 3 का लैंडर साउथ पोल पर ही उतरेगा। बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहां पर ये Chandrayaan - 3 कहां पर ये अब की बार उतरेगा। देखो पिछली बार भी हमने कोशिश किया था कि साउथ पोल पर, दक्षिणी ध्रुव पर हम इसको लैंड कराएं, लेकिन थोड़ी सी चूक हुई थी। क्या इस बार हम सफल हो पाएंगे? ये साउथ पोल पर ही क्यों उतरेगा? क्योंकि बेटा साउथ पोल पर अभी तक कोई भी देश ऐसा नहीं है जो अपने लैंडर को वहां पर सॉफ्ट लॉन्चिंग उसकी करा पाया हो। कहां पर? साउथ पोल पर। इसलिए हमने पहली बार अगर हमारा हम कामयाब होते हैं तो भारत पहला ऐसा, विश्व का पहला ऐसा देश होगा जो चंद्रमा पर साउथ पोल पर अपना लैंडर लॉन्च करेगा, उतार पाएगा, सॉफ्ट लैंडिंग उसकी करा पाएगा। तो भारत ऐसा पहला, विश्व का पहला देश बन जाएगा। ओके, देखिए Chandrayaan - 3 भी Chandrayaan टू की तरह साउथ पोल पर ही उतरेगा, क्योंकि साउथ पोल पर अभी तक कोई नहीं पहुंच सका। साउथ पोल में बर्फ के बारे में पता चला था हमें। साउथ पोल पर सूर्य की रोशनी कभी नहीं पहुंच पाती, ठंड ज्यादा रहती है। साउथ पोल पर ठंडे क्रेटर्स यानी गड्ढे बने होते हैं। ओके, क्योंकि रोशनी नहीं होगी तो, सूर्य की रोशनी नहीं होगी तो उसमें हीट नहीं होगी, गर्मी नहीं होगी तो ठंड ज्यादा होगी। ओके, अगर Chandrayaan - 3 यहां लैंड करता है तो यह सबसे पहली बार होगा। कहां पर पहली बार होगा? साउथ पोल पर। हम पहले ऐसे देश बन जाएंगे जो चंद्रमा पर, दक्षिणी ध्रुव पर, साउथ पोल पर हम वहां पर लैंडिंग करेंगे। ओके, नेक्स्ट, इस बार लैंडर में 4 इंजन होंगे। पिछली बार बल्कि इसमें 5 इंजन थे, है ना, जो कि एक इंजन था जो कि लैंडर के बीच में बना था। अब की बार इसके कोनों पर 4 इंजन बने हैं। हालांकि इसको उतारने के लिए, इसको चलाने के लिए 2 ही काफी होते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पास 2 एक्स्ट्रा होंगे अब की बार, ठीक है ना, जो कि काफी इसमें फ्यूल्स है, काफी इसमें पावर, इसमें ऊर्जा दी गई है अब की बार, ठीक है। आपातकालीन स्थिति में ये भी एक काम कर सकेंगे। भारत चांद का एक दिन, चांद का एक दिन 28 या 29 दिन के बराबर होता है। चांद का एक दिन हमारे 28 या 29 दिन के बराबर होता है, है ना। लैंडर चांद पर एक लूनर दिन तक रहेगा, एक लूनर दिन तक लैंडर रहेगा वहां पर, बोले तो धरती के 14 दिनों के बराबर वक्त तक रहेगा वहां पर। ये 14 दिन कौन से होंगे? जब वहां सूर्य की रोशनी होगी, क्योंकि तभी वो कर पाएगा। उस पर सोलर पैनल लगा है तो सोलर पैनल से ही उसको ऊर्जा मिलेगी, और ऊर्जा सोलर पैनल तभी काम करेगा जब वो वहां पर सूर्य की रोशनी होगी, है ना। 14-15 दिन तक सूरज निकलता है, बाकी 14-15 दिन तक नहीं निकलता। लैंडर वहां रोशनी में काम करेगा, है ना, 14-15 दिन तक ही वक्त होगा उसके लिए काम करने के लिए, है ना। तो ये वैज्ञानिकों ने बड़ी ये सोच समझ के साथ ही उसको लॉन्च किया है।
देखिए, भारत का Chandrayaan फर्स्ट साल 2008 में मिशन पर भेजा गया था, जिसने चाँद पर वाटर आइस यानी पानी का पता लगाया था। ठीक है, कब भेजा था पहला Chandrayaan? 2008 में। पानी का पता उसने लगाया था, वह सतह पर नहीं उतरा, वो 100 किलोमीटर दूरी से ही चक्कर लगाते हुए उसने जानकारियाँ जुटाई थी, है ना। Chandrayaan टू साल 2019 में Chandrayaan पर चाँद पर यह भेजा गया था। आराम से लैंडिंग नहीं कर पाया, चाँद की जमीन पर उतरते हुए वह लड़खड़ा गया। विक्रम लैंडर को चाँद पर छोड़ना चाहता था, लेकिन पहले ही वह क्रैश हो गया था। ओके, ये थोड़ी सी मिस्टेक वहाँ पर हुई थी। देखते हैं अब की बार क्या हम सफल हो पाते हैं। देखिए, अब तक केवल तीन ही देश चंद्रमा पर स्पेसशिप सॉफ्ट स्पेसशिप की सॉफ्ट लैंडिंग कराने में सफलता प्राप्त की तीन देशों ने। तो वो कौन कौन से हैं? अमेरिका, रसिया और चाइना। सबसे पहले 1959 में सोवियत संघ का स्पेसशिप लूना चाँद पर पहली बार पहुँचा था। किसका? सोवियत संघ का, यानी रसिया का। मून रेस तब से ये स्टार्ट हो गई थी, मून रेस। सभी चाहते हैं कि हमारा देश वहाँ पर जाए और हमारे देश की ख्याति प्राप्त हो, विश्व में इसका नाम हो, है ना। तो भारत ऐसा चौथा देश बन सकता है। ओके, अमेरिका का अपोलो, चाइना का चांग ई स्पेसशिप ही चाँद पर पहुँच पाए हैं। हालाँकि 11 देशों ने वहाँ पर अपने सफल मिशन भेजे हैं, लेकिन वो चाँद पर सॉफ्ट लैंडिंग नहीं करा पाए हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, उन्नीस सौ उनहत्तर में 1969 में चाँद पर सबसे पहले इंसान ने कदम रखा था। कब? 69 में। तब से लेकर अब तक कई मून मिशन भेजे जा चुके हैं, लेकिन कई देश इसमें असफल रहे। तीन देश ही वहाँ पर जाकर स्पेसशिप उतारने में अपना सफलता प्राप्त कर पाए हैं। बस Chandrayaan - 3 के जरिए भारत ऐसा करने वाला चौथा देश बन सकता है। 14 जुलाई 2023 यानी आज के दिन लॉन्चिंग हो गई है। अभी तक सिर्फ अमेरिका ही वहाँ इंसान उतारने में, इंसान को भेजने में अमेरिका को ही सफलता प्राप्त मिली है अभी तक सिर्फ। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, चंद्रमा पर अभी तक अमेरिका ही इंसान उतारने में सफल हुआ है। उसने लास्ट टाइम कब वहाँ पर कौन गया था? देखिए लास्ट टाइम कब वहाँ पर इंसान गया था? 14 दिसंबर सन 1960 एंड 1972 को आखिरी बार वहाँ इंसान उतारा गया था। कब वहाँ पर इंसान ने कदम रखा था? लास्ट टाइम 1972 में। ओके, अमेरिका के द्वारा 24 इंसान वहाँ तक गए हैं, जिनमें से सिर्फ 12 ही इंसान जमीन पर कदम रख पाए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप नोट कीजिए। ओके, 11 देशों ने के अभी तक मून मिशन सफल रहे हैं। जैसे कौन कौन से 11 कंट्री हैं? अमेरिका, सोवियत यूनियन, चीन, Japan, Luxembourg, European Union, Bharat, Italy, Israel, South Korea और यूएई। ओके, तो आगे देखिए इसमें, लेकिन इनमें से तीन ही देश अपने स्पेसशिप की सॉफ्ट लॉन्चिंग वहाँ पर करा पाए हैं बस, सोवियत संघ, अमेरिका और चाइना, जैसे कि मैंने बताया था अभी।
चाँद पर कदम रखने वाले पहले इंसान थे नील आर्मस्ट्रांग, जो कि एक अमेरिकी खगोल शास्त्री हैं। ये उनकी नौसेना में, ये उनकी आर्मी में भी उनके साइंटिस्ट भी रहे हैं। ये बहुत एक अहम आदमी है अमेरिका में। तो ये नील आर्मस्ट्रॉन्ग पहले ऐसे आदमी जो चाँद पर कदम रख पाए, है ना। ये कब की बात है? 20 जुलाई 1969 में। भारत के राकेश शर्मा पहले अंतरिक्ष यात्री हुए जो चाँद के पास पहुँचे, ठीक है। यूरी गागरिन अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। तो आज के लिए इतना ही। ये सभी क्वेश्चन CHANDRAYAAN - 3 के लिए, इनको आप नोट कीजिए बेटा, बार बार इसको रीड कीजिए तभी याद होगा, और यहां से एक क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है ना। इस क्लास को जितना हो सके हो, जितना भी हो सके शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बच्चों से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके पास जरूर भेजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास, ओके। बहुत ही जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.